नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। Lok Sabha चुनाव में करारी शिकस्त मिलने के बाद कांग्रेस में भारी कोलाहल है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने जो इस्तीफे की पेशकश की, उसके बाद से कार्यकारिणी पूरी पूरी पार्टी उनको मनाने में लगी हुई है। अभी जो खबर खबरें मिल रही है उसके मुताबिक अहमद पटेल और के सी वेणुगोपाल ने उनसे मुलाकात करके उनको मनाने की कोशिश की है कि वो इस्तीफे की जिद न करें, लेकिन वो मान नहीं रहे हैं। वो उन तीन नेताओं से खफा है जो कि जिनके जिनके पुत्र मोह ने पार्टी की दुर्गति कराने में कोई कसर नहीं छोड़ी। और बताया जाता है कि अब जो है राजस्थान के मुख्यमंत्री गहलोत जो है उनसे मिलने के लिए जा रहे हैं। संभवतः वो माफ़ी मांगेंगे कि हाँ हमसे गलती हुई है, क्योंकि पुत्र अपने बेटे वैभव गहलोत को जिताने के लिए वो जोधपुर में एक हफ्ते तक पड़े रहे थे और पार्टी का कोई उन्होंने प्रचार प्रसार नहीं किया था। वो जादूगर हैं, जादू करना जानते हैं। पहले भी राहुल गांधी और प्रियंका गांधी को वो अपना जादू दिखा चुके हैं, लेकिन राहुल गांधी मानने को तैयार नहीं है। वो तीन नेताओं यानी कि अशोक गहलोत राजस्थान के मुख्यमंत्री, पी चिदम्बरम और कमलनाथ से वो खफा है। तीनों से खफा होने का कारण सिर्फ एक ही है कि अशोक गहलोत ने अपने बेटे वैभव गहलोत को जोधपुर से टिकट दिलाने के लिए, पी चिदम्बरम ने अपने बेटे कार्ति चिदम्बरम को शिवगंगा से टिकट दिलाने के लिए और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ ने अपने बेटे नकुलनाथ को छिंदवाड़ा से टिकट दिलाने के लिए जिद की। और चित, पी चिदम्बरम ने तो यहाँ तक कह दिया कि वो पार्टी से इस्तीफा दे देंगे। तो इन तीनों नेताओं ने जब अपने बेटे को टिकट दिलवा लिया, राहुल गांधी इस बात के लिए मान गए, टिकट दे दिए। हालांकि दो के बेटे जीत भी गए हैं, यानी कि कार्ति चिदम्बरम और वैभव वैभव गहलोत तो चुनाव हार गए, नकुलनाथ चुनाव जीत भी गए हैं। लेकिन कार्य समिति की बैठक में इस पूरे मुद्दे को लेकर के राहुल गांधी ने जो स्टैंड लिया उसको देख करके पार्टी के नेता काफ़ी जो है आश्चर्यचकित थे और उनका साथ दे रही थी प्रियंका गांधी। उन्होंने ये कहने में कोई गुरेज नहीं किया, कोई संकोच नहीं दिखाया कि इन तीन तीनों नेताओं के लिए पार्टी हित से बड़ा पुत्र हित था, पुत्र मोह था। और बताते ये हैं कि जब पी चिदम्बरम की तरफ इशारा किया गया तो पी चिदम्बरम रुआंसू हो गए, वो रोने लगे। उनके पास इस बात का कोई जवाब नहीं था, क्योंकि उन्होंने जिद करके उन्होंने ही इस्तीफे की धमकी दी थी और अपने बेटे कार्तिक को टिकट दिलाया था। इसके अलावा अशोक गहलोत उस मीटिंग में नहीं पहुंच पाए थे, देर से पहुंचे थे और कमलनाथ तो आए ही नहीं थे। तो कमलनाथ तक भी जब बात पहुंची तो उन्होंने भी राहुल गांधी को फ़ोन किया है और अशोक गहलोत खुद मिलने पहुंच रहे हैं, लेकिन राहुल गांधी मानने को तैयार नहीं है। उनका कहना ये है कि आप लोगों ने, यानी कि कांग्रेस के जो बड़े नेता हैं, उन्होंने चौकीदार चोर है जो उन्होंने मुहिम छेड़ी, इसमें उनका साथ नहीं दिया। यहाँ तक कि हाथ उठवा करके पूछा गया था कार्य समिति की बैठक में कि किसने किसने इस नारे को आगे बढ़ाया, तो बहुत कम हाथ उठे थे। और जो उस मीटिंग में मौजूद थे वो नेता बताते हैं कि जिन्होंने हाथ उठाया था उसको भी झिड़की मिली थी कि आपने एक आध बार जिक्र कर दिया, उससे इस बात की पुष्टि नहीं हो जाती है कि आपने जो पार्टी के अध्यक्ष ने मुहिम छेड़ी उसमें साथ दिया। और जब तीनों नेताओं का बताते ये हैं कि राहुल गांधी थोड़ा शांत हुए तो प्रियंका गांधी ने इस बात को आगे बढ़ाई कि मेरा भाई अकेले लड़ता रहा और आप लोगों में से किसी ने साथ नहीं दिया। लिहाजा प्रियंका भी इस बात का, इस बात की पक्षधर हैं कि राहुल गांधी जो कह रहे हैं वो ठीक कह रहे हैं। लेकिन इस बीच जो बड़ी खबर है वो ये है कि पार्टी में एक तरह से दो लाइन होती जा रही है। एक वर्ग, पार्टी के एक वर्ग का मानना है कि राहुल गांधी को अब इस्तीफा वापस नहीं लेना चाहिए, क्योंकि यदि वो इस्तीफा वापस लेते हैं, मतलब आ, आ, वो मान जाते हैं, तो फिर ख़राब मैसेज आएगा कि उन्होंने सिर्फ दिखावे के लिए ये पेशकश की थी। और एक धड़ा ये चाहता है, बहुत दिनों से इस बात के लिए प्रयासरत है कि प्रियंका गांधी को पार्टी की कमान दी जाए। हालांकि राहुल गांधी ने कार्य समिति की बैठक में साफ-साफ कह दिया था कि प्रियंका गांधी को बीच में न लाया जाए, उनकी बहन को बीच में न घसीटा जाए, और अब जो अध्यक्ष का चुनाव करना है वो गांधी परिवार से बाहर का करना है। अब देखते हैं कि अहमद पटेल और के सी वेणुगोपाल के मनाने के बाद जब अशोक गहलोत जा रहे हैं, उसके बाद वो राहुल गांधी क्या स्टैंड लेते हैं। लेकिन बताया ये, बताया ये जा रहा है कि राहुल गांधी मानने को तैयार नहीं और ये भी जिद पकड़े हुए हैं कि इस बार जो है उनके इस्तीफे के बाद प्रियंका गांधी अध्यक्ष नहीं बनेंगी, जो भी बनेगा वो गांधी परिवार का, गांधी परिवार से बाहर का होगा। और कांग्रेस के साथ दिक्कत ये है कि यदि गांधी परिवार का कोई अध्यक्ष नहीं होगा तो उसका, उसका, उसके लिए ये मुश्किल हो जाएगी कि वो पार्टी में कैसे एका रख पाएगा और कैसे पार्टी को ऊपर उठा पाएगा। और इसी साल तीन राज्यों में विधानसभा का चुनाव है। तो फिलहाल राहुल गांधी खफा तो बहुत से लोगों से हैं, लेकिन इन तीन नेताओं से खफा हैं और मानने को तैयार नहीं है। तो इस पूरी खबर पे हम नज़र बनाए हुए हैं, जैसे ही कोई डेवलपमेंट पता चलेगा, अपडेट होगा, हम आपको अपडेट कराएंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।